Good morning students. Last class के अंदर अपन लोग ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स ये अपन डिस्कस कर रहे थे। इसके अंदर एलर्जी और आपका हाइपर सेंसिटिव डिसऑर्डर्स क्या थे, उसके कुछ एग्जांपल्स हमने जैसे कि ब्रोंकियल अस्थमा था, हे फीवर था, ठीक है, यूट्रिकैरिया था, डर्मेटाइटिस था, ये सब कुछ हम लोगों ने डिस्कस किए थे। फिर आपके कुछ इम्यूनो डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स थे, ठीक है, severe combined immuno deficiency disorders क्या है, type two that is the insulin dependent diabetes, ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं लास्ट क्लास के अंदर। एड्स जो है उसके बारे में मैंने थोड़ा बहुत एक आइडिया आपको लास्ट क्लास के अंदर दे दिया था, उसका डिटेल मैं आपको आज की क्लास के अंदर डिस्कस करूंगी, ठीक है। तो एक तरह से जो जितना आपको जितना मैंने कल थोड़ा बहुत शेयर की थी इंफॉर्मेशन उतना आपको ऑलरेडी भी पता होगा। तो आज एड्स और कैंसर दोनों के बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे आपका एड्स, ठीक है। जिसे हम क्या, इसका फुल फॉर्म क्या है, it is the acquired immuno deficiency syndrome, it is acquired immuno deficiency syndrome, ठीक है। अब धीरे धीरे मतलब पहले जितनी चीजें आपको ऑलरेडी पता है ना, हम इसको सब रिकलेक्ट करते जाते हैं साथ में, फिर एक एक चीज के उसमें जो आपको ये सबको पता है, इसका फुल फॉर्म सबको पता है कि एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है, मेरे नहीं बताने से पहले भी पता होगा। एक चीज ये अपन ने अब डिजीजेस अपन लोग पढ़ चुके हैं तो आपको पता होगा इसके अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया था, कुछ होती है कॉन्जेनाइटल और कुछ होती है एक्वायर्ड। कॉन्जेनाइटल यानी कि जो डिजीजेस बाय बर्थ he present होती हैं। तो एक जो मिथ है, एक जो कुछ लोगों को कंफ्यूजन होता है, वो इसके नाम से पता लग रहा है कि ये जो डिसीज है this is acquired by the human during the life of an individual, यानी कि ये कंजेनाइटल डिसऑर्डर नहीं है, ये डिसीज जो है बाय बर्थ प्रेजेंट नहीं होती है, इसका इन्फेक्शन ड्यूरिंग the life ये ली जाती है, ठीक है। This means the deficiency of immune system which is acquired during the life of an individual, it means it is not congenital, ठीक है। तो लिख लीजिए, पहली चीज तो यही, this means it is the deficiency of it is the deficiency of immune system which is acquired, gloves से लिखने में नहीं आ रहा, <laughs> इसको रिमूव ही कर देते हैं। एक्चुअली मेरे को थोड़ा सा इससे एलर्जिक हूँ मैं चौक के लिए, इसलिए सोचा था ग्लव्स पहन के, लेकिन कुछ और धीरे धीरे ही शायद इसका भी हैबिट आएगा, अभी तो लिखने में ही नहीं आ रहा फ्लुएंसी। हाँ, तो it means it is the deficiency of the immune system. It is the first word, it is the acquired, mean it is acquired during the life of an individual. अब it is acquired during the life of individual यानी कि it is clear, it is not congenital, ठीक है, which is acquired during the life of an individual means it is not congenital, ठीक है। एक चीज इसके पीछे ये वर्ड लगता है सिंड्रोम, ठीक है, ये जो लिखा है ना एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी, यहां तक तो मतलब समझ में आ गया कि इम्यून सिस्टम की डेफिशिएंसी है, इम्यून सिस्टम ही कमजोर हो गया है इसके अंदर, which is acquired during the life of an individual यानी कि it is not congenital. Syndrome means, syndrome का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ सिम्टम्स, मतलब बहुत सारे सिम्टम्स जो है इसके अंदर देखने को मिलते हैं, बहुत सारी वो होता है। Syndrome means group of symptoms. पहले तो इसका कुछ हिस्ट्री पार्ट हम लोग देखेंगे, जैसे कि ये जो एड्स का जो केस है इसे सबसे पहले यू एस ए के अंदर डिसीज सेंटर अटलांटा में होमोसेक्सुअल मेल्स के अंदर नाइनटीन एटी वन के अंदर डिटेक्ट किया गया, ठीक है। फर्स्ट एड्स का जो पेश फर्स्ट एड्स का जो केस था इसे नाइनटीन एटी वन में कहां से डिटेक्ट किया, यू एस ए के अंदर होमोसेक्सुअल मेल्स के अंदर डिटेक्ट हुआ था ये, ठीक है। ये तो हम लोगों ने वर्ल्ड की बात की। इंडिया की अगर हम लोग बात करें, इंडिया के अंदर एड्स का सबसे पहला केस नाइनटीन एटी सिक्स के अंदर चेन्नई से डिटेक्ट हुआ, ठीक है। तो ये दो चीजें भी लिख लीजिए। First AIDS case it was detected in, ये आपके नाइनटीन एटी वन के अंदर डिटेक्ट हुआ, in nineteen eighty one in U S A in homosexual males.
in homosexual males at Atlanta disease centre. At disease, ये छोड़ो कहाँ मिला इतना वो नहीं है, यहाँ तक ही लिख लो आप, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट इंडिया का भी लिख लीजिए। इन इंडिया, इंडिया के अंदर इसे डिटेक्ट किया था नाइनटीन एटी सिक्स के अंदर फ्रॉम चेन्नई, ठीक है। इंडिया के अंदर ये मैंने ऐसे ही करके लिख दिया है, आप लोग इसे लिख रहे हैं। इंडिया के अंदर एड्स का जो सबसे पहला केस है ये चेन्नई में नाइनटीन एटी सिक्स से डिटेक्ट हुआ। क्लियर? चलिए, ये तो अपन ने नॉर्मल इसका जो हिस्ट्री पार्ट है ना ये डिस्कस किया कि इसका एड्स का मतलब क्या है। पहला केस नाइनटीन एटी वन में होमोसेक्सुअल मेल्स के अंदर यू एस ए से डिटेक्ट किया गया। इंडिया के अंदर पहला केस जो है नाइनटीन एटी सिक्स में इंडिया में चेन्नई से डिटेक्ट किया गया। चलिए ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट is this. आप सबसे पहले आप मुझे एक बात तो ये बताओ, एड्स के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज सबको होगा, जैसे मोड ऑफ ट्रांसमिशन के बारे में बहुत से लोगों को पता है, ठीक है। Anybody from the class can tell me, मतलब एग्जैक्टली मैंने बोला सिंड्रोम है ये, मतलब बहुत सारे सिम्टम्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो जो एड्स का जो पेशेंट है, जैसे कि अभी आप एक नॉर्मल बात करें अपन, तो जैसे कोई भी आपको डिजीज होती है, टाइफाइड होता है, अपन ने इतनी सारी डिजीजेस पढ़ी हैं, ठीक है, टाइफाइड है, डेंगू है, तो पर्टिकुलर डॉक्टर के पास जाके अपन यही सिम्टम्स बताते हैं कि मेरे को यही यही दिक्कत है। तो अगर ऐसा एड्स का पेशेंट होगा तो उसे कैसे, मतलब उसके सिम्टम्स क्या होंगे? कितना जानते हो आप एड्स के बारे में, मोड ऑफ ट्रांसमिशन को छोड़कर बताइए बताइए। हाँ
मैम, इम्यून सिस्टम खराब हो जाता है, आसानी से बीमारी लगने लग जाती है।
उस हाँ मेन चीज यही है एग्जैक्टली, इसकी खुद की कोई बीमारी नहीं है।
और।
इम्यून सिस्टम आपका बहुत, अदरवाइज अभी जो प्रेजेंट अपन जो क्लासरूम में भी बैठे हैं, बहुत सारे वायरस, बहुत सारे बैक्टीरियाज यहाँ पर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। एकदम ये तो नहीं बोल सकते एकदम bacteria free, viral free environment है, नहीं। दिक्कत क्या है, हमें ये बीमारियां क्यों नहीं हो रही, हमारा इम्यून सिस्टम इतना वो है कि इसको रेजिस्ट कर जाएगा। ये जो अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन बोलते हैं इसके अंदर होता है, ये हमें अटैक नहीं कर पाएगा, हमारा इम्यून सिस्टम इसे हैंडल आउट कर लेगा। लेकिन एड्स का जो पेशेंट होता है उसके अंदर क्या होता है, इम्यून सिस्टम इतना कमजोर हो जाता है, इतना उसके अंदर इम्यून सिस्टम डेफिशिएंसी इतनी ज्यादा हो जाती है कि जो भी इन्फेक्शन है वो बहुत आसानी से उनको लग जाते हैं, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम उस पर्टिकुलर डिजीज के अगेंस्ट में रेजिस्टेंस ही नहीं कर पा रहा। तो जो पेशेंट की जो डेथ होती है ना, वो ये ये जो फ्रीक्वेंट इन्फेक्शंस हो रहे हैं, हर एक बीमारी, कोई भी बैक्टीरिया है उनके कॉन्टेक्ट में आके उनके ऊपर वो हावी हो जाएगा, इस वजह से होती है, ठीक है। दूसरी चीज, जैसे कि लेप्रोसी जो मैंने बताया था, मदर टेरेसा ने तो उनकी भी सेवा की थी, कोढ़ रोग जिसे अपन हिंदी में बोलते हैं, तो ये अपन लोग डिस्कस कर चुके हैं, तो आपको पता होगा। उसमें जरूर मैंने आपको बताया था कि वो ऐसी बीमारी है कि आप फिजिकल कांटेक्ट में आओगे उस पर्सन के तो आपको फैलेगी, तो डेफिनेट सी बात है अगर कोई सेवा सेवा भाव करे तो बहुत ही प्रिकॉशंस के साथ, क्यों? क्योंकि फिजिकल कॉन्टैक्ट टच होने से भी फैलती है, बात करने से भी फैल जाती है, क्योंकि उस जो उससे जो जर्म्स निकलते हैं, उनके लीजन्स जो होते हैं, उनके जो घाव होते हैं शरीर के ऊपर, वो जब बर्स्ट आउट होते हैं उससे भी उसका जो पैथोजन है वो निकल जाता है। उनका यूज़ किए हुए कपड़े, ठीक है, उनकी वो जिस बर्तन में खाना खाते हैं, इवन तो अगर उसको भी हम लोग शेयर कर लें तो वो बीमारी फैलती है। ऐसा ही एड्स के बारे में बहुत से लोग, मतलब जो जिस बंदे को डिटेक्ट हो जाता है कि he suffering from that, तो उसको बहुत ही सोसाइटी से अलग कर दिया जाता है। But it is a myth, AIDS कभी भी फिजिकल कॉन्टैक्ट से नहीं फैलता है। बाय शेयरिंग ऑफ मील, खाना शेयर करने से नहीं फैलता है। बाय शेकिंग हैंड, हाथ मिलाने से नहीं फैलता है, ठीक है। मतलब एड्स जो है, एड्स वाला जो बंदा है, आप उसके साथ नॉर्मल, बिल्कुल जैसे आप नॉर्मल लोगों को ट्रीट करते हैं वैसा ही कीजिए, अदरवाइज क्या वो एक डिप्रेशन का भी फैक्टर बन जाता है। क्योंकि ये जो बीमारी ऐसी है एड्स कि वो इन सब चीज़ों से सेक्सुअल, ये सिर्फ अनसेफ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, जिनके मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स होते हैं उनके अंदर इस डिजीज के होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। सेक्सुअल मतलब सिर्फ जो बॉडी फ्लूइड कॉन्टैक्ट में आता है ना तो फैलते हैं। एक चीज़ और, बॉडी फ्लूइड, सलाइवा, सलाइवा भी बॉडी फ्लूइड ही है। अब मेरे को एक, मैं एक क्वेश्चन पूछती हूँ, आप मुझे पुटअप कर, मैं आप पूछना, मैंने अभी एक लाइन ये बोली कि एड्स जो है फिजिकल कांटेक्ट से नहीं फैलेगा। आप किसी के साथ मील शेयर करो, उस एड्स पेशेंट की देखभाल करो, ठीक है, उनके साथ घूमो फिरो, हाथ मिलाने से, मतलब ऐसे ये एड्स जो है नहीं फैलता है। एड्स के फैलने का जो तरीका है ये आपके बॉडी फ्लूइड जब कॉन्टैक्ट में आते हैं ना तो ही फैलता है। तो डेफिनेट सी बात है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के टाइम पर ऐसा होता है। सलाइवा, सलाइवा बॉडी फ्लूइड ही है, हम्म सलाइवा है, टीयर्स, ये बॉडी फ्लूइड ही है। आप मेरे को बताओ तो फिर सलाइवा जो है, अगर सलाइवा इन्फेक्टेड पर्सन का कॉन्टैक्ट में आता है, ठीक है, ड्यूरिंग the kissing also, तो ये आपके मेडिकल में आता है ये चीज़। और एड्स तो अपने प्री मेडिकल में भी डिटेल में है, इसीलिए मैं इसको आपसे क्वेश्चन पुटअप कर रही हूँ। बॉडी फ्लूइड से फैलता है मैंने बोला, सलाइवा से एड्स फैलता है क्या? नहीं। क्यों? बॉडी फ्लूइड ही है ना। या फिर ऐसे ही मैम ने पूछ लिया तो नहीं फैलता होगा, या फिर आपको पता है कि नहीं फैलता है, जेन्युइनली बताना।
हम्म, शायद पता नहीं है, मेरे ख्याल से नहीं फैलता है।
अच्छा, मतलब you are not confirm about that.
या I am not.
ये वैसे तो ये है कि बॉडी फ्लूइड कांटेक्ट में आने से एड्स होता है, बट अभी तक ऐसा डिटेक्ट नहीं किया गया है। अभी तक जो प्रेजेंट सिनेरियो है, सलाइवा कांटेक्ट में आने से एड्स नहीं फैलता है। ऐसी और कौन सी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज या फिर कुछ ऐसी कोई डिसीज जो आपको पता हो, उसे किसिंग डिसीज के नाम से भी जाना जाता है, जो सलाइवा के कांटेक्ट में आने से फैल जाती है?
AIDS is also a sexually transmitted disease, but it ये जो है आपके सलाइवा के कांटेक्ट में आने से नहीं फैलती है। कल वर्कआउट करके आना इस चीज़ के ऊपर। किसिंग डिसीज के नाम से भी उसे जाना जाता है, वो डिसीज जो है सलाइवा के कांटेक्ट में आने से फैल जाती है। और मैंने अभी तक जो डिसीजेस पढ़ाई उनमें से कौन सी डिसीज थी जो सलाइवा के कांटेक्ट में आने से फैल रही थी?
Tuberculosis, tuberculosis.
हम्म Tuber, हाँ ट्यूबरक्लोसिस तो है, मतलब ये इस तरह की डिसीजेस के बारे में नहीं पूछ रही, ये तो डेफिनेट सी बात है। ट्यूबरक्लोसिस तो बात करने से, छींकते हैं अपन लोग तो उससे ही एटमॉस्फेयर में वो हो जाता है। हेपेटाइटिस बी मैंने बताया भी था, जो डेंटिस्ट जो होते हैं, ठीक है, जो डेंटल सर्जन्स हैं वो बहुत ज़्यादा उनके अंदर ज़्यादा चांसेस होते हैं इस इन्फेक्शन को एक्वायर्ड करने के। What was the reason? जो इतनी सारी डेंटल सर्जरीज करते हैं मोस्टली, आप किसी भी कभी ना कभी आपने अपनी लाइफ में डेंटिस्ट के पास विजिट किया होगा, आपने कोई देखा है क्या कि आपको नॉर्मल स्केलिंग करवा रहे हैं या टूथ फिलिंग करवा रहे हैं या फिर आर सी टी करवा रहे हैं, ऐसा कोई नॉर्मल मतलब बहुत बड़ी सर्जरी भी नहीं हो रही है, ऐसा कोई नॉर्मल प्रोसीजर हो रहा है, मैक्सिमम आपका डेंटिस्ट आपको हैंड ग्लव्स, ज़्यादा से ज़्यादा मास्क और हेड कैप, इसके अलावा कोई चौथा चीज़ पहन के नहीं मिलेगा, ठीक है। वो कोई सलाइवा के लिए जो मास्क जो होता है कि जिससे कि और वो पर्टिकुलर उसके लिए ग्लासेस आते हैं जिससे कि वो सलाइवा जो है, क्योंकि पेशेंट के ऊपर आप वर्क कर रहे हो तो उसका सलाइवा किसी तरीके से आपके उचट के आपकी आंख में भी जा सकता है, तो मोस्टली डेंटिस्ट नहीं पहन के वो सब सर्जरीज करते हैं। तो और आज अपने इंडिया में तो ऐसा भी नहीं है आप डेंटिस्ट के पास विजिट करते हो, कितने डेंटिस्ट ने आपसे हेपेटाइटिस बी का टेस्ट करवाया है कि आप पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो? नहीं करवाते हैं। वैसे तो जो जनरल सर्जरीज जो होती हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, जैसे एस एम एस का तो मुझे पता है, मेरे हस्बैंड वहाँ पोस्टेड हैं इसलिए वहाँ तो ज़रूर ऐसा है। एड्स टेस्ट तो मैंडेटरी ही है, उसके बिना वो कोई ओ टी में कोई केस अंदर लेते ही नहीं ऑपरेशन थिएटर में। रीज़न क्या है, एड्स केस अगर आप कोई एड्स पेशेंट का कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, कम से कम छः सात घंटे तक उस टेबल पे कोई और केस नहीं चलेगा, क्योंकि उसका पूरा फ्यूमिगेट करके पूरा उसको इन्फेक्शन फ्री करेंगे, अदरवाइज वो फैलने के। दूसरी चीज़, जो सर्जन है उसको भी हो सकता है सर्जरी के दौरान कोई कट लग जाए, कॉन्टैक्ट में आ जाए फ्लूइड, उसको भी हो जाए। तो जो जनरल सर्जरीज वहाँ तो है, ये अपना इसके अंदर है। इवन तो इमरजेंसी में भी कोई पेशेंट आता है तो सबसे पहले उसे एच I we test के लिए ही भेजते हैं, उसी के बाद उस केस को वो अंदर ओ टी में लेके उसके बाद शुरू करते हैं। तो वहाँ तो ये मैंडेटरी है। लेकिन अपने इंडिया के अंदर अभी भी कोई डेंटिस्ट, आपने मुझे बताओ कितने डेंटिस्ट आपने ऐसे देखे कि आप जाते हो तो आपका ट्रीटमेंट करने से पहले वो आपका हेपेटाइटिस और एच I we का टेस्ट टेस्ट करते हैं? नहीं करते हैं, ठीक है। तो डेंटिस्ट क्या वो फिर वो प्रिकॉशनरी मेथड मोस्टली तो ये भी नहीं लेते हैं, मोस्टली ये ले लेते हैं कि टाइम टू टाइम वो खुद अपने आप को इम्यूनाइज रखता है हेपेटाइटिस बी के, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं उनके अंदर हेपेटाइटिस बी के इन्फेक्शन के। रीजन मैं आपको बता चुकी, सलाइवा के कॉन्टैक्ट में आने से हेपेटाइटिस बी, आप लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ मैं आपके साथ ये चीज़, तो आपको पता होगी। अभी ऐसे फेसेस फेशियल एक्सप्रेशंस मत दो कि पहली बार सुन रहे हो, ठीक है, नाटक ही कर लो, अच्छे फेशियल एक्सप्रेशन दे दो, ऐसा लगना चाहिए कि मेरे को ऐसा देखने से आपको ऐसा लगे कि आपको पढ़कर बैठे हुए हो, ठीक है। इसमें तो अपन माहिर ही हो गए होंगे अभी तक।
नहीं आता तो भी फेस ऐसा कॉन्फिडेंस बनाओ कि सामने वाला पूछने की हिम्मत नहीं करे कि आता है, सब देख के पता लग रहा है सब आता है। तो वो लोग क्या time to time hepatitis B के इंजेक्शन ले लेते हैं, अपना इम्यूनाइजेशन वो रखते हैं कि जिससे कि अगर कॉन्टैक्ट में भी आए तो वो हट जाए, क्योंकि कोई भी सलाइवा का कॉन्टैक्ट तो बहुत ही कॉमन होता है, कॉमन इन्फेक्शन है, डेंटिस्ट के अंदर ऐसा हो जाता है, सलाइवा निकल के आपके आंख में आ जाए या फिर कुछ भी ऐसा हो जाए। और मैं आपको बताऊँ सीरियसली ऐसा होता भी है। मैं आपको कहीं और की छोड़ो, मैं आपको खुद का ही केस बताती हूँ। जब मैं फाइनल ईयर में थी तो एक सर थे हमारे, पुंगा सर, वो सर्जरी परफॉर्म कर रहे थे। तो मतलब वो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का सर्जरी था, हम लोग का उसमें कोई रोल नहीं था, लेकिन उन्होंने असिस्ट करने के लिए मेरे को वहाँ बिठा रखा था। असिस्ट करने का हमसे सिर्फ एक फ़ायदा ये होता है, जैसे इतने सारे लोग होते हैं, आपने मुन्ना भाई एम बी बी एस तो देखी होगी, वास्तव में भी डेंटल कॉलेज मेडिकल कॉलेजेस में यही हाल होते हैं। तो वो एक पेश एक केस चल रहा है, टीचर परफॉर्म कर रहा है, इतने सारे बच्चे भीड़ में ऐसे झांक झांक के देखते देखते ही परेशान हो जाते हैं, कुछ समझ में नहीं आता कि वहाँ क्या चल रहा है। तो जो बंदा असिस्ट करता है उसको क्या फ़ायदा होता है, आराम से सीट पे बैठने को मिलता है, चेयर पे बैठने को, और आप बहुत अच्छे से चीज़ों को ऑब्जर्व कर सकते हैं। उनका काम क्या होता है, सिर्फ सलाइवा इजेक्टर पकड़ना, ठीक है, कि उसका जो सलाइवा इजेक्टर हो पर्टिकुलरली पकड़ लो, बाकी अगर कोई टीचर बोल दे इसको रिट्रैक्ट कर दो, इसके इस ऑर्गन को रिट्रैक्ट कर दो, सिर्फ यही काम होता है। तो हाँ मैं आपको बता रही हूँ वो, लेकिन बाद में मतलब मैं भी बहुत दिनों तक काफ़ी टेंशन में रही। तो बाद में वो सर ने सिर्फ इसलिए वो कि अगर वो सिर्फ एक ऐसा टेस्ट था, सर ने मेरे को बोला कि फाइनली उस चीज़ से दो चार दिन बाद उन्होंने बताया ऐसा कुछ था नहीं, वो इसीलिए ऐसा बोला कि जिससे कि आप फ्यूचर में अपने लिए वो रहे। क्या करते थे हम लोग तब भी यही करते थे, फाइनल ईयर में तो थे और उस टाइम मैक्सिमम ग्लव्स पहन लिए, ठीक है, मास्क लगा लिया और हेड कैप लगा लिया, उसके अलावा कोई प्रिकॉशनरी मेजरमेंट नहीं, ठीक है। सलाइवा कांटेक्ट में आया था और उस टाइम, और सर्जरीज में बहुत कॉमन है कि सलाइवा आपके कांटेक्ट में आ जाता है। फिर किसी ने मुझे बोला उसका कार्ड देख के कि ये जो पेशेंट है, और ब्लड कांटेक्ट में भी आना बहुत वो होता है, फिर आपको भले ही अभी तक नहीं हो पर आपको खुद को जब ऐसा लगता है तो थोड़ा सा टेंशन हो ही जाती है। तो उन्होंने मेरे को बोला कि इस बंदे में ना एच I we भी है और हेपेटाइटिस दोनों पॉजिटिव था ये पेशेंट। तो बहुत मतलब पूरा पोस्टिंग खराब गई, स्ट्रेस वेस करने का दो टाइम दो तीन दिन तक बहुत टेंशन। बाद में किसी ने बताया नहीं, सर ने बोला कि इससे अच्छा मैंडेटरी क्या है कि आप खुद अपने लिए, क्योंकि नोबडी नोज कि उस पेशेंट को क्या हो, और पेशेंट मोस्टली ऐसे होते हैं अपने इंडिया के अंदर तो ऐसा है भी। पहली बात तो ये एड्स का सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या है, एक बात मुझे बताओ, चलो कोई इंसान हो सकता है कोई इंसान बता भी दे, कुछ लोग होते हैं जो होता पता होता है तो भी वो सामने वाले को नहीं बताते, डॉक्टर के साथ भी शेयर नहीं करते, डॉक्टर भी कॉन्फिडेंट हो जाता है। पहली बात तो ऐसा होना ही नहीं चाहिए। दूसरी चीज सबसे बड़ा ड्रॉबैक किसका ये भी रहता है एड्स के अंदर, कितना इसका विंडो पीरियड क्या होता है पहले तो ये बताओ, पहली क्लास इस चैप्टर की, आज सब बेसिक पीछे ही सारी टर्मिनोलॉजीज पर ही जाऊंगी, आज पता लगे कितना पढ़कर पानी में बैठे हो। एड्स तो शुरू होता रहेगा जो होता रहेगा। विंडो पीरियड क्या होता है? जब वो जो पैथोजन है आपकी बॉडी के अंदर एंटर हुआ और जब तक वो चीज लैबोरेटरीकली डिटेक्ट ना हो जाए, यानी कि आप कोई टेस्ट कराते हो, मैं आपको बता देती हूँ इसमें इसका जो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है ये होता है अपना एलिसा, ठीक है, और कंफर्मेटरी टेस्ट इसके अंदर होता है वेस्टर्न ब्लॉट, ठीक है। तो इसका जो विंडो पीरियड जो होता है, विंडो पीरियड मतलब समझ गए ना, जब तक उसको लैबोरेटरीकली डिटेक्ट नहीं किया जाए, इसका विंडो पीरियड ही बहुत खतरनाक है। पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है, कुछ नहीं है कि चार पांच दिन में जैसे टाइफाइड है आपके बॉडी में एंटर किया, आप टेस्ट कराओगे पॉजिटिव आ जाएगा, आपको पता तो लग जाएगा मेरे को टाइफाइड है। एड्स के अंदर हो सकता है कई साल लग जाएं, विंडो पीरियड इसका बहुत ही वेरिएबल है, कुछ हफ्तों से लेकर कई साल लग जाते हैं इसे डिटेक्ट होने में। एड्स है लेकिन बंदे को ही पता नहीं लगता कि एड्स है, तो ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, बंदे को खुद को नहीं पता तो आपको क्या बताएगा, ठीक है, कि मेरे को ये बीमारी है। पहली ड्रॉबैक तो ये। दूसरा ड्रॉबैक, ये कुछ ऐसी बीमारियां हैं जैसे कि एड्स है, मोस्टली जितनी भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस जो हैं, ये कुछ ऐसी डिसीजेस हैं जो लोगों को पता होता है तो भी वो आपके साथ शेयर कभी नहीं करते। इवन तो वैसा तो बोलते हैं डॉक्टर के साथ अपने कोई चीज छुपानी नहीं चाहिए, पर वो डॉक्टर के साथ भी शेयर नहीं करते हैं।